दुनिया भर के लगभख सभी देशों में इन दिनों धार्मिक आबादी में तेजी से बदलाव हो रहा है। इसे लेकर American Think Tech Pure Research Center में एक अध्येन की जिसमें कई चौकाने वले तथ निकल कर आये हैं। साल 2015 में हुई study में पाया गया की अगले चार दसकों में दुनिया भर के देशों में धार्मिक आबादी में बड़ा बदलाव फिर वदल होगा। इस धार्मिक आबादी में Christianity, Islam और अनेक धर्मों शमेत हिंदू धर्म भी शामिल है। इस अध्यन के आधार पर आज हम आपको पांच ऐसे देशों के बारे में बताएंगे जहां साल 2050 तक सबसे ज़्यादा हिंदू हो जाएंगे। नमबर वण है प्यू रिसर्च सेंटर की स्टड़ी के मुताबिक साल 2050 में हिंदू धर्म पर यकीन करने वाले लोगों की आबादी वैसिक आबादी का 15 फिजदी होगी। हिंदू धर्म को मानने वाले सबसे अधिक लोग भारत में होंगे और उस समय तक इनकी आबादी 1.297 विलियन हो शक्ति है। वर्तमान समय में भी हिंदू धर्म को मानने वाले सबसे ज़्यादा लोग भारत में हैं। और यह कुल जनसंख्या के 79.8 फिजदी है। हिंदू आबादी में दूसरी नंबर पर नेपाल है। नेपाल में साल 2020 तक इस धर्म को मानने वाले लोगों की आबादी 38.12 बिलियन होगी। साल 2011 की नेपाल की जनगर्णा में लगभाग 81.3 फिजदी लोगों ने खुद को हिंदू बताया है। बता दें कि साल 2006 से पहले ये देश हिंदू राष्ट वन चुका है। लेकिन बाद में खुद को धर्म निर्पेश्च घोशित किया था। कि अब यहां राजनेतिक और आर्थिक संकट के बीच धर्म परिवतन की खवरे खुब आने लगी है। बंगला देश दुनिया का वो तीसरा देश होगा जहां सबसे ज़्यदा हिंदू धर्म मानने वाले लोग होंगे। हाला कि साल 2011 में हुआ यहां का सेंसर बताता है कि हिंदू धर्म यहां की पहली माइनोटरी है। जिन में लगभग 8.96 अबादी शामिल है। भारत के पडोशी देश पाकिस्तान में भी हिंदू धर्म मानने वाले करीब 5.63 बिलियन लोग होंगे। ऐसे में यह देश हिंदू आबादी में बिश्व का चौथा सबसे बड़ा देश होगा। हाला कि वर्तमान समय में इस देश में हिंदू माइनोटरी में होंगे और इनकी हालत खास बहतर नहीं है। पाकिस्तान में लगातार जबरन धर्म परिवर्तन जैसी खाबरें शामने आती रहती हैं। ऐसे में कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा कि आगे हालात की करवट किस तरब बैठेंगे। हिंदू आवादी के मामले में अमेरिकन दुनिया का पाज़व सबसे बड़ा देश हो शकता है। अध्यन के मुताबिक साल 2050 तक अमेरिका में 4.78 विलियन हिंदू होंगे। पता दें कि रिसर्च सेंटर ने रिलिजियस हैंड इसकेप स्टेडी के तहत यह और शत निकाला था। उस शमय साल 2015 में अमेरिका में हिंदू आवादी 22.3 लाग हो चुकी थी। दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताएं। और ऐसे ही और भी जानकारियां पराप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन विल को दबाएं।